स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। साथियों, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं baudh dharm से संबंधित सारे महत्वपूर्ण के बारे में, और वो भी विस्तार से। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद हमारी आपसे गारंटी है कि आपको किसी भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, आप किसी भी एग्जाम के प्रश्न को हल कर पाएंगे अगर baudh dharm से संबंधित कोई भी प्रश्न आता है दोस्तों, तो आप कर पाएंगे उसे। तो इसके लिए baudh dharm पर जाने से पहले हम लोगों को देखना होगा कि उत्तर वैदिक काल के बाद, जो कि हम लोगों ने पिछला जो हम लोग जिस पर चर्चा किए हैं उत्तर वैदिक काल, तो उत्तर वैदिक काल के बाद यानी कि 1000 से 600 ईसा पूर्व के समय में उत्तर वैदिक काल का समय था दोस्तों। तो उत्तर वैदिक काल के बाद कैसे बहुत सारे संप्रदाय, लगभग बासठ संप्रदाय, 62 संप्रदाय क्या हुए, उनका उद्भव हुआ, जिनमें से कि जैन धर्म और baudh dharm बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिनका चर्चा हम लोगों को करना है। तो आज हम लोग करेंगे baudh dharm के बारे में। तो इनका उद्भव कैसे हुआ, इन संप्रदायों का उद्भव कैसे हुआ, उत्तर वैदिक काल में आखिर हुआ क्या, जिनसे कि संप्रदाय बटे, लोगों के मत बटे, लोगों के धर्म बटे, ठीक है। तो ये सब हम लोग देखेंगे। उत्तर वैदिक काल यानी कि 1000 से लेकर 600 ईसा पूर्व का समय। दोस्तों, हम लोगों ने देखा था कि इस समय में जो समाज था वो चार वर्णों वर्णों में विभक्त था। वो जो चार वर्ण थे दोस्तों, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इन वर्णों का विभाजन का आधार जो उत्तर वैदिक काल में था दोस्तों, जन्म पर ना हो, कर्म पर ना होकर जन्म पर हो गया था। कर्म पर ना होकर जन्म पर हो गया था। तो यहाँ पर क्या होता था कि जो जितने उच्च कोटि के होते थे, जितने उच्च वर्ण के होते थे, उसे उतना ही शुद्ध और सुविधाकारी समझा जाता था दोस्तों उस समय। तो क्या हुआ, जैसे जैसे समय बढ़ा, लोग जितने उच्च कोटि के होते थे उसको उतना शुद्ध, और जितने निम्न कोटि के होते थे, जैसे कि वैश्य हो गया जो तृतीय कोटि का था, शूद्र हो गया जो और भी लोअर कैटेगरी का था उस समय, तो निम्न वर्ण का होता था, वो उसको और भी बहुत ज़्यादा ध्येय दृष्टि से देखा जाने लगा दोस्तों। जैसे जैसे समय बढ़ा, वर्ण व्यवस्था का जन्म पर आधारित वर्ण व्यवस्था हो गया दोस्तों, तो इससे हमारी समाज में कुरीतियां बढ़ने लगी। क्षत्रिय क्या हुआ कि यहाँ पर लोगों के बीच मतभेद होने लगा, लोगों के बीच मतभेद होने लगा, इन वर्णों के बीच बहुत ज़्यादा मतभेद होने लगा। और जो इन संप्रदायों का उद्भव का जो कारण रहा होगा दोस्तों, ये जो वर्ण है, जो चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इनके बीच का मतभेद रहा होगा दोस्तों। तो हम लोग देखेंगे कि आखिर क्या हुआ था। तो हुआ क्या कि जो क्षत्रिय होते थे, जो कि शासक के रूप में काम करते थे, तो ये ब्राह्मणों, ये क्षत्रिय होते थे और ब्राह्मण, तो ब्राह्मण होते थे कि इन्हें बहुत सारे विशेषाधिकार, ये पुरोहित होते थे और बहुत सारे विशेष विविध तथ्यों पर ये क्या करते थे, अपना एकाधिकार जमाने का कोशिश करते थे, जिस कारण से कि इससे क्षत्रियों को आपत्ति होने लगा। तो क्षत्रियों को जब आपत्ति होने लगा तो इनका ये विरोध करने लगे दोस्तों। तो विरोध करना जब स्टार्ट किया तो यहां से पता चलता है कि क्षत्रियों का ब्राह्मणों के खिलाफ खड़ा होना ही नए नए संप्रदायों का 600 ईसा पूर्व में कारण माना जाता है, नए नए संप्रदायों का उद्भव का कारण माना जाता रहा होगा दोस्तों। यहाँ पर हम लोग एक देख सकते हैं कि तैत्तिरीय ब्राह्मण में, तैत्तिरीय ब्राह्मण में लिखा हुआ है कि ब्राह्मण का मतलब यही यानी आइए, क्षत्रिय का मतलब आओ, वैश्य को जल्दी आओ, शूद्र को दौड़ कर आओ। यानी कि इससे पता चलता है कि किस तरह से वहां का सामाजिक स्थिति था, लोग किस तरह से कैसे ऊंचे वर्णों को इज्जत देते थे और नीचे वाले वर्णों को इज्जत नहीं मिल रहा था, जिससे लोगों के बीच सामाजिक मतभेद उत्पन्न होने लगा, उनके बीच आपसी मतभेद होने लगा और नए नए संप्रदायों का उद्भव हुआ दोस्तों। तो जैन धर्म के संस्थापक वर्धमान महावीर और बौद्ध धर्म के संस्थापक हुए दोस्तों गौतम बुद्ध, जो कि क्षत्रिय वंश के थे, क्षत्रिय वंश के थे। और हम लोगों ने देखा कि क्षत्रिय वंश ब्राह्मण के खिलाफ खड़े हो गए थे और ये दोनों क्षत्रिय वंश से थे और दोनों ने ब्राह्मणों को, ब्राह्मणों की मान्यता को, उस समय जो ब्राह्मणों का मान्यता था उसको चुनौती दिया। तो इससे क्या हुआ, नए नए संप्रदाय बने। जैन धर्म और बौद्ध धर्म उन संप्रदायों में सबसे महत्वपूर्ण है। तो हम लोगों ने देखा था कि उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल के लोग लोहे का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा करने लगे थे। तो ये हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था, लोहे का प्रयोग बहुत ज़्यादा करने लगे। अब जब लोहे का प्रयोग करने लगे दोस्तों, तो ये इससे क्या हुआ कि गंगा के आसपास वाले मैदान में आर्य लोग बसे थे, तो वहां पर लोग अधिक और अधिक संख्या में बसने लगे। अब लोहे का प्रयोग करने के कारण वहां, वहां लोग जंगलों की सफाई करने लगे, खेती करने लगे और अस्थाई बस्ती बनने लगे दोस्तों। और लोग अधिक संख्या में उत्तरी गंगा के मैदान में, यहाँ देखिए उत्तरी गंगा के मैदान, ठीक है, उत्तरी गंगा के मैदान में अधिक संख्या में लोग यहाँ पर बसने लगे, नगरों का निर्माण होने लगा, बड़ी-बड़ी बस्तियां बनने लगी और इस तरह से वहाँ पर बहुत सारे बस्तियां उस समय बने थे 600 ईस्वी के आसपास, ईसा पूर्व के आसपास। श्रावस्ती है, सारनाथ, बोध गया, आपका इधर राजगीर, वैशाली, कुशीनगर, लुम्बिनी जो कि नेपाल में है दोस्तों। हम लोग अभी बौद्ध, बौद्ध धर्म में इस लुम्बिनी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो इस तरह से क्या हुआ कि लोग इस गंगा के उत्तरी गंगा वाले मैदान के आसपास में बहुत ज़्यादा लोग आकर बस्तियां बनाने लगे, नगर बसने लगे, क्योंकि लोग क्या हुआ, थोड़ा डेवलप हो गया। लोहे का औजार का उपयोग करने के कारण यहाँ जंगल साफ किए, खेती बाड़ी शुरू हो गया और लोग यहाँ अधिक संख्या में बसने लगे। अब जब लोग बसने लगे तो व्यापार होने लगा, व्यापार होने लगा दोस्तों। तो छठी शताब्दी के बाद व्यापार बहुत तेजी से शुरू हुआ था, व्यापार तेजी से शुरू हुआ और वैश्य लोग व्यापार करते थे। वैश्य लोग जो होते थे वो व्यापार करते थे दोस्तों। तो व्यापार उत्तर वैदिक काल में आदान प्रदान प्रणाली पर आधारित था। लेकिन अब क्या हुआ कि यहाँ पर बनने लगे सिक्के, पांचवी शताब्दी के आसपास में सिक्के बनने लगे और उस समय के सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था, आहत सिक्के। तो दोस्तों हम लोगों ने देखा कि ये जो सिक्के जब बनने लगे तो व्यापारी क्या करते थे कि इन सिक्कों से व्यापार शुरू किया, वहाँ पर मुद्रा का प्रचलन शुरू हुआ। तो जो कि व्यापारी समूह के लोग थे, जो वैश्य समुदाय के लोग थे, ये क्या करने लगे, व्यापार करने लगे, तो ये धनी होने लगे, पैसे इनके पास आने लगे। और जब वर्ण व्यवस्था था, जो कि उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था में तीसरी कोटि में आते थे, तृतीय कोटि में, अब जब इनका इज्जत उतना नहीं होता था और इनके पास पैसा आने लगा तो ये लोग अपना इज्जत खोजने लगे कि मेरा भी कुछ इज्जत हो जाए। अब ये जब इज्जत खोजने लगे तो ये किसी ऐसे धर्म की खोज करने लगे जिसमें वर्ण व्यवस्था का उतना ज़्यादा प्रचलन ना हो और इस तरह से वर्ण व्यवस्था के आधार पर लोगों को इज्जत ना दिया जाए। तो इस तरह के धर्म के खोज में ये लोग क्या किया कि ब्राह्म baudh dharm और जैन धर्म को स्वीकार किया। तो baudh dharm किस किन्होंने स्थापना किया था? गौतम बुद्ध ने। जैन धर्म की स्थापना करने वाले थे वर्धमान महावीर। तो ये क्या थे? क्षत्रिय थे और क्षत्रियों ने ब्राह्मणों की मान्यता को चुनौती दिया था और ये क्षत्रिय थे दोस्तों। तो अब क्या हुआ, जो वैश्य समुदाय के लोग थे ये क्या होते थे, इनके पास पैसे होते थे, तो ये दान दक्षिणा देने लगे दोस्तों, अत्यधिक मात्रा में दान दक्षिणा करने लगे baudh dharm और जैन धर्म को। तो इससे क्या हुआ, जैन और ये लोग baudh dharm जैन धर्म को इसीलिए स्वीकार किए क्योंकि baudh dharm और जैन धर्म में प्रारंभिक अवस्था में देखा गया है कि इसमें baudh dharm में वर्ण व्यवस्था का कोई महत्व नहीं दिया गया था। और baudh dharm और जो जैन धर्म था दोस्तों, ये क्या करते थे कि ये अहिंसा के उपदेश देते थे, यानी कि नॉन वायलेंस। अब जब वायलेंस नहीं होगा तो युद्ध नहीं होगा, और युद्ध नहीं होगा तो व्यापार होगा दोस्तों, और व्यापार होगा तो व्यापारी जो वैश्य समुदाय के लोग होंगे उसका इज्जत बढ़ेगा, व्यापार होगा तो उसको पैसा आएगा, पैसा आएगा वो धर्म चेंज किए और उसका इज्जत बढ़ेगा, समाज में उसकी एक महत्व महत्व महत्ता बनेगी दोस्तों। तो इससे क्या हुआ कि वैश्य लोग, एक समुदाय के लोग, वैश्य शूद्र लोग क्या हुए, क्षत्रियों के जो क्षत्रिय लोग जो ब्राह्मणों के खिलाफ खड़े हुए थे, ब्राह्मणों की मान्यता को जो चुनौती दिए, एक अलग धर्म बना, तो वहां पर लोग शिफ्ट होने लगे। तो इससे क्या हुआ, लोग आपस में बंटने लगे और संप्रदाय का वहां पर उद्भव होने लगा। तो यहाँ देखिए कि ईसा पूर्व छठी शताब्दी यानी कि 600 ईस्वी बीसी के आसपास निम्न गंगा यानी कि ये जो गंगा के मैदान के आसपास वाले क्षेत्र में बासठ सिक्सटी टू धार्मिक संप्रदायों का उदय हुआ, जिनमें जैन धर्म और baudh dharm सबसे महत्वपूर्ण था तथा धार्मिक सुधार में धार्मिक सुधार के परम शक्तिशाली आंदोलन के रूप में ये जैन धर्म और baudh dharm उभरे। तो यहाँ से स्टार्ट होता है अलग-अलग संप्रदायों का उद्भव और इनका कारण आपसी मतभेद, वर्ण व्यवस्था का मतभेद है दोस्तों। इस तरह से जो इज्जत दिया जाता था, उच्च कोटि के लोग को ज़्यादा इज्जत दिया जाता था और निम्न वर्ण के लोगों को कम इज्जत दिया जाने लगा। उससे लोग आपस में बट गए और संप्रदायों का उद्भव हुआ। जैन धर्म और baudh dharm बने। बहुत महत्वपूर्ण, हम लोग आज baudh dharm के बारे में चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना baudh dharm। तो दोस्तों, baudh dharm के संस्थापक जो थे गौतम बुद्ध को माना जाता है। गौतम बुद्ध baudh dharm के संस्थापक हैं। इन्हें Tathagata, Maitreya, Shakyamuni, light of Asia भी कहा जाता है। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ बीसी यानी कि पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिल वस्तु के लुम्बिनी वन, नेपाल में पड़ता है दोस्तों। कपिल वस्तु यहाँ के लुम्बिनी वन और अभी ये रुम्मिनदेई के नाम से जाना जाता है, वहाँ गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था दोस्तों। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनका पिता सुदोधन, सुशोधन थे, वो शाक्यगण के मुखिया थे। इनकी माता का नाम माया देवी था दोस्तों, माया देवी, और इनका नाम महामाया भी था, जो कि कोलिया गणराज्य की एक कन्या थी। अब क्या हुआ कि गौतम बुद्ध जो कि जिनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, जब वो जन्म लिए तो उनके जन्म के एक सप्ताह के अंदर ही, सात दिनों के अंदर ही इनकी माता का, माता माया देवी का देहांत हो जाता है, जिससे गौतम बुद्ध का लालन पालन उसकी मौसी उनकी मौसी प्रजापति गौतमी के द्वारा किया जाता है। तो कहा जाता है कि प्रजापति गौतमी गौतम बुद्ध की विमाता भी कहा जाता है। तो और गौतम बुद्ध का विवाह बहुत ही अल्पायु यानी कि बहुत ही छोटे आयु में, सोलह वर्ष की आयु में कर दी जाती है दोस्तों, यशोधरा के साथ। यशोधरा, तो उनकी पत्नी का नाम क्या है दोस्तों? यशोधरा, जो कि शाक्य कुल के की ही एक कन्या थी। उसके साथ, उनके, उनके साथ गौतम बुद्ध का विवाह हो जाता है, यानी कि सिद्धार्थ का विवाह हो जाता है। अब यशोधरा से विवाह के बाद गौतम बुद्ध यानी कि सिद्धार्थ का एक पुत्र हुआ दोस्तों, राहुल, जिनका नाम राहुल था। चलते हैं अगले, अगले स्लाइड पर। हम लोग देखते हैं कि जब गौतम बुद्ध का विवाह हुआ तो उनका एक पुत्र हुआ राहुल। अब आता है महाभिनिष्क्रमण। तो महाभिनिष्क्रमण क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि महाभिनिष्क्रमण की घटना किसे कहा जाता है। तो महाभिनिष्क्रमण वो घटना है जब हमारे भगवान गौतम बुद्ध सांसारिक दुखों से व्यथित होकर उनतीस वर्षों की आयु में गृह त्याग कर दिए थे। सांसारिक दुखों से व्यथित होकर, दुखी होकर उनतीस वर्षों की आयु में, उनतीस वर्ष की आयु में गौतम बुद्ध के द्वारा अपने गृह को, घर को त्याग देना ही महाभिनिष्क्रमण की घटना कहलाई। उन्होंने जीवन से संबंधित चार दृश्य से प्रभावित होकर गृह त्याग कर दिया था। उन्होंने देखा था वृद्ध व्यक्ति को, रोगी को, मृतक को और सन्यासी को। इन चार व्यक्ति, इन चार दृश्य को देखकर उन्हें इस संसारिक लगा कि संसार दुख से भरा हुआ है और इससे दुखी होकर उनतीस वर्ष की आयु में उन्होंने गृह त्याग दिया।
और गृह, उनके गृह त्याग का प्रतीक घोड़ा माना जाता है। उनके घोड़े का नाम कंथक था, सारथी का नाम चन्ना था। आप, आपको ये याद रखना है। अब जब वो घर से निकल गए, गृह त्याग दिए, तो घर से निकलने के बाद वो क्या किए, अपने ज्ञान की प्राप्ति के लिए, ज्ञान की प्राप्ति के लिए इधर उधर क्या करने लगे, भ्रमण करने लगे। तो सबसे पहला गुरु जो उनका हुआ, प्रथम गुरु अलार कलाम थे, जो कि वैशाली के थे। तो वैशाली में उन्होंने सांख्य दर्शन की शिक्षा अलार कलाम से ली। अब वैशाली से वो गए राजगीर और वहां पर दूसरे गुरु उनके हुए रुद्रक रामपुत। तो पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध के दूसरे गुरु कौन हैं, तो रुद्रक रामपुत, जो कि राजगीर में थे, और अलार कलाम जिनसे कि उन्होंने सांख्य दर्शन की शिक्षा प्राप्त की थी, उनके प्रथम गुरु थे। अब राजगीर से वो असंतुष्ट होकर उरुवेला चले गए। उरुवेला में छह वर्षों की कठिन तपस्या, छह वर्षों की कठिन तपस्या किया उन्होंने। दोस्तों ये देखिए यहाँ पर ये तपस्या में लीन है। ये है निरंजना नदी, ठीक है। तो निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे, ये पीपल वृक्ष के नीचे छह वर्षों की कठिन तपस्या इन्होंने किया। उनतीस वर्ष से छह वर्षों की कठिन तपस्या इन्होंने उरुवेला में किया और पैंतीस वर्ष की आयु में उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। दोस्तों पैंतीस वर्ष की आयु में उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई और इस घटना को संबोधि कहा गया, संबोधि। और जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई तब से उन्हें बुद्ध कहा जाने लगा। दोस्तों ज्ञान की प्राप्ति के बाद उन्हें बुद्ध कहा जाने लगा। बुद्ध मतलब प्रज्ञावान। और जिस वृक्ष के नीचे उसे उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था उस वृक्ष को बोधि वृक्ष कहा जाने लगा, जो कि अभी बोध गया में स्थित है। और उस स्थान का नाम उरुवेला में जो उस वो स्थान था उसका नाम हो गया बोध गया। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक हो गया। हम लोग, हम लोगों ने देखा इनके ज्ञान प्राप्ति के बारे में, इनके गुरु कौन थे, इनके दूसरे गुरु कौन थे। छह वर्षों की कठिन तपस्या के पश्चात उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। हम लोग देखते हैं कि आगे क्या था। जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई दोस्तों, तो उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति के बाद अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम, जो कि ऋषिपत्तनम, सारनाथ ऋषिपत्तनम भी कहा जाता है दोस्तों, तो ऋषिपत्तनम में पांच ब्राह्मणों को, यहां पर आप देख सकते हैं सारनाथ में इन्होंने अपना प्रथम उपदेश पांच ब्राह्मणों को, ये पांच ब्राह्मण यहां दिख रहा है आपको, इन पांच ब्राह्मणों को दिया। इस इन पांच ब्राह्मणों का नाम अगर आपसे पूछा जाए तो भद्य, वप, आज, अस्सजी, कौंडिन्य को दिया। और उपदेश की भाषा पाली थी दोस्तों, उस समय पाली भाषा ही प्रचलित थी। गौतम बुद्ध के प्रिय शिष्य आनंद हुए और महिलाओं का प्रवेश गौतम बौद्ध संघ में महिलाओं का प्रवेश इन्हीं आनंद के कहने पर गौतम बुद्ध ने महिलाओं का प्रवेश संघ में करने के लिए परमिशन दिया, यानी कि आज्ञा दिया दोस्तों। तो सबसे पहले संघ में प्रवेश करने वाली जो प्रथम महिला है, अगर आपसे पूछा जाए बौद्ध संघ में सबसे पहले प्रवेश पाने वाली जो महिला थी वो थी प्रजापति गौतमी, जिनके द्वारा गौतम बुद्ध का लालन पालन किया गया था दोस्तों। और महिला के प्रवेश को किनके कहने पर आज्ञा दी गई थी? तो आनंद, जो कि गौतम बुद्ध के प्रिय शिष्य थे। बात आती है महापरिनिर्वाण की, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। इनका जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो गई और इस घटना को महापरिनिर्वाण कहा गया। तो हम लोगों ने देखा कि इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई और पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। इसके बीच में अस्सी वर्ष का समय, यानी कि अस्सी वर्ष की आयु में ये कुशीनगर, ठीक है दोस्तों, कुशीनगर ये पड़ता है अभी देवरिया जिला उत्तर प्रदेश, कुशीनगर देवरिया जिला उत्तर प्रदेश में पड़ता है। इनका महा मृत्यु मृत्यु वहां हो गया। मृत्यु के बाद इनके शरीर के अवशेषों अवशेषों को आठ भाग में बांटकर आठ स्तूपों का निर्माण किया गया है, ऐसा बौद्ध साहित्यों में लिखा गया है। हम आगे देखते हैं कि जो बुद्ध के अनुयायी शासक थे, जो उस समय बुद्ध के अनुयायी शासक थे, बिंबिसार थे। हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं बिंबिसार के बारे में, अजातशत्रु के बारे में, उदायन कौन थे, जो हरण्यक वंश हम लोग पढ़ेंगे आगे, उनके ही ये शासक हैं। तो बुद्ध के अनुयायी शासक ये सब प्रमुख शासक हैं। अशोक भी बुद्ध के ही अनुयायी शासक थे दोस्तों, आपसे पूछा जाता है। प्रसेनजीत जो कि कौशल नगर के राजा थे दोस्तों, ये भी बुद्ध के अनुयायी शासक थे। इनके कुछ मुख्य शिष्य हैं आनंद, उपाली, घोषाल, बिंबिसार की पत्नी क्षेमा, जो कि गौतम बुद्ध की ही अनुयायी थी दोस्तों। तो ये कुछ अनुयायी शिष्य के बारे में बात हो गई। हम लोगों हम लोग देखते हैं कि बुद्ध के जीवन की जो घटनाएं हैं और उनसे रिलेटेड कुछ प्रतीक के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो जो इनका जन्म हुआ था दोस्तों, इनके जन्म का प्रतीक माना जाता है कमल एवं सांड को। कमल एवं सांड को इनके जन्म का प्रतीक माना जाता है। गर्भ में आने की घटना को का प्रतीक माना जाता है हाथी को, यानी कि जब ये गर्भ में आए थे तो उस घटना को का प्रतीक हाथी को माना जाता है। तो गर्भस्थ होना या गर्भ में आने की घटना को हाथी के प्रतीक को माना जाता है। जन्म के घटना का प्रतीक कमल एवं सांड है दोस्तों। जब उन्होंने गृह त्याग किया था तो उसका प्रतीक घोड़ा है। ज्ञान की प्राप्ति का प्रतीक पीपल और एवं उसी को बोधि वृक्ष कहा जाता है। निर्वाण की घटना जो कि वो घर से निकले थे दोस्तों, तो निर्वाण जो हुआ था तो उसको कहा जाता है पद चिन्ह। महापरिनिर्वाण, तो जब उन, उनका उनकी मृत्यु हुई थी तो उनके शरीर के अवशेष को आठ भाग में बांटकर आठ स्तूपों का निर्माण किया गया था। तो महापरिनिर्वाण का जो घटना है उसका प्रतीक है दोस्तों स्तूप। तो ये कुछ प्रतीक है जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। गर्भस्थ होने का हाथी, जन्म कमल एवं सांड, गृह त्याग घोड़ा, ज्ञान पीपल, बोधि वृक्ष, निर्वाण पद चिन्ह, महापरिनिर्वाण स्तूप। तो हम यहाँ तक अभी देखें। अगला है कि बुद्ध ने 40 वर्षों तक भ्रमण किया। बुद्ध ज्ञान प्राप्ति के बाद 40 वर्षों तक अलग-अलग जगहों पर भ्रमण किया और अपने उपदेश दिए दोस्तों। तो ये जो अपने उपदेश दिए, सबसे ज्यादा इनके उपदेश कौशल प्रदेश की राजधानी श्रावस्ती में इन्होंने दिया और यहाँ के ही शासक थे प्रसेनजित, यहाँ के ही शासक थे प्रसेनजित। तो सबसे ज्यादा ये जो उपदेश दिए इन्होंने कौशल श्रावस्ती में ही दिए दोस्तों। ये उपदेश दिए अपनी इनके ये शिष्य हैं जिन्हें बौद्ध भिक्षु भी कहा जाता है। बौद्ध धर्म के कुछ सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों पर बात करते हैं। तो बुद्ध ने अपने अनुयायी जो बौद्ध धर्म को मानते थे तो उन्हें बुद्ध के अनुयायी कहा जाता था। उनके लिए इन्होंने चार नियम बताए, चार आर्य सत्य बताए थे दोस्तों। उन चार आर्य सत्यों का नाम है दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोधगामिनी प्रतिपदा। तो ये चार आर्य सत्य के बारे में इन्होंने बताया था कि ये आर्य के सिरे, आर्यों के ये सत्य है, दुख होते हैं, दुखों के निरोध हैं, दुखों के प्रतिपदा। तो ये सब जो संसारिक दुख हैं इनके बारे में चार आर्य सत्य के बारे में इन्होंने बताया था। तो जो नियम दिए थे दोस्तों, इस बौद्ध धर्म में जो नियम दिए गए हैं उन्हें विनय भी कहा जाता है, उन्हें विनय भी कहा जाता है, आपको इसे याद रखना है। और बौद्ध धर्म में अष्टांगिक मार्ग के बारे में भी बताया गया है। बौद्ध ने, भगवान बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग के बारे में बताया है। उन्होंने बताया कि दुख की निवृत्ति के लिए भगवान बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग बताया। ये अष्टांगिक मार्ग कैस, क्या है और ये, ये, ये कौन कौन से हैं, ये हम लोग देखते हैं कि अष्टांगिक मार्ग में सबसे पहला आता है सम्यक दृष्टि, यानी कि एक अच्छी दृष्टि होना बहुत ही जरूरी है। सम्यक वाक यानी कि अच्छा बोली विचार, अच्छा, अच्छा बिहेवियर। सम्यक आजीव, अच्छा से रहना, अच्छा लाइफ स्टाइल, एक आजीविका सम्यक, सम्यक स्मृति, अच्छा ज्ञान, अच्छी मेमोरी पावर, सम्यक संकल्प, सम्यक संकल्प यानी एक अच्छा संकल्प, सम्यक कर्मांत मतलब कर्म करना एक अच्छा और अपने कर्मों को फलीभूत करना एक सम्यक कर्मांत, सम्यक व्यायाम, ठीक है दोस्तों, और सम्यक समाधि। तो ये कुछ अष्टांगिक मार्ग है बौद्ध धर्म में दिए गए हैं। सम्यक दृष्टि, सम्यक वाक, सम्यक आजीव, सम्यक स्मृति, सम्यक संकल्प, सम्यक कर्मांत, सम्यक व्यायाम, सम्यक समाधि। तो ये अष्टांगिक मार्ग आपसे पूछा जाएगा किस धर्म में दिया गया है, तो आपको बताना है कि सम्यक सम्यक जो अष्टांगिक मार्ग के जो नियम दिए गए हैं वो बौद्ध धर्म में दिए गए हैं। इनके निर्वाण की घटना जो है दोस्तों, भगवान बुद्ध ने कहा जो इन मार्ग का अनुसरण करेगा उसे निर्वाण की प्राप्ति होगी। भगवान बुद्ध ने कहा था जो इन्होंने कहा कि जो जो अष्टांगिक मार्ग बताए गए हैं, अगर कोई व्यक्ति इन अष्ट अष्ट मार्ग यानी कि आठ मार्ग का अनुसरण करे तो वह अपना लक्ष्य यानी कि निर्वाण प्राप्त कर लेगा। और बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म में निर्वाण को ही परम लक्ष्य माना गया है दोस्तों। और ये निर्वाण का मतलब क्या होता है? निर्वाण का मतलब होता है दीपक का बुझ जाना। निर्वाण का मतलब होता है दीपक का बुझ जाना, मुक्ति, जीवन और मरण से। ठीक है दोस्तों, तो जो बौद्ध धर्म में जो परम लक्ष्य होता है बौद्ध भिक्षुओं का, वो होता है निर्वाण प्राप्त करना। और भगवान बुद्ध ने बताया था कि अगर किस कोई व्यक्ति अष्टांगिक मार्ग को अनुसरण करे तो वो निर्वाण की प्राप्ति कर सकता है। उसके बाद भगवान बुद्ध ने दस सील के बारे में भी बताया था। इस निर्वाण को, इस निर्वाण को यानी कि निर्वाण प्राप्ति के को सरल बनाने के लिए उन्होंने दस सीलों के बारे में भी बताया था। ये दस सील हैं अहिंसा यानी कि आपको वायलेंस नहीं करना है, सत्य बोलना है यानी कि झूठ नहीं बोलना है, अस्तेय यानी कि चोरी नहीं करना है, पराये धन का लोभ नहीं करना है, नशे का सेवन नहीं करना है, स्त्रियों से दूर रहना है और समय भोजन नहीं करना है, सुगंधित पदार्थ इसमें वर्जित था दोस्तों, आभूषणों का त्याग। तो ये जो दस सील बताए भगवान बुद्ध ने, ये था महानिर्वाण को प्राप्त करने के लिए। निर्वाण मतलब मुक्ति यानी कि जीवन और मरण से मुक्ति। त्रिरत्न कहलाते हैं बौद्ध धर्म में। बौद्ध धर्म के तीन रत्न हैं, बुद्ध, धम्म और संघ। ये जो तीन, ये बौद्ध धर्म और संघ है, ये बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है दोस्तों, थ्री ज्वेल्स ऑफ baudh dharm. ठीक है, तो जो ये बौद्ध है, जो जो बौद्ध है, ये है कि ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, मतलब कि जो लोगों का ग्रोथ और डेवलपमेंट इसके अंतर्गत आता है, इसमें बताया जाता है। जो धम्म है दोस्तों, ये है कि टीचिंग यानी कि जो आपको जो शिक्षा दिया जाता है, बुद्ध धर्म में जो उपदेश दिए गए हैं, इनकी, इनका, इनका अनुसरण करना ही धम्म के अंतर्गत आता है। जो संघ है दोस्तों, एक तरह से इसको बोल सकते हैं कि एक सभा, एक कम्युनिटी। तो जो तीन रत्न हैं बौद्ध धर्म के, इनसे मिलकर बोला जाता है कि बौद्ध धर्म बना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन रत्न का सिंबल, थ्री रत्न का सिंबल, बौद्ध धम्म और संघ। बौद्ध धर्म जो था दोस्तों, वो अनिश्वरवादी थे। बौद्ध जो थे अनिश्वरवादी थे, यानी कि उन्हें ईश्वर और आत्मा पर विश्वास नहीं था, लेकिन वो पुनर्जन्म पर विश्वास करते थे। तो आपको याद रखना है, बौद्ध धर्म अनिश्वरवादी थे, लेकिन उन्हें पुनर्जन्म पर विश्वास था। इनके अनुसार मोक्ष इस जीवन में भी संभव है, इसके लिए मरना जरूरी नहीं है। आप इस जीवन में रहते हुए भी अच्छे कर्म को कर कर, अष्टांगिक मार्ग का अनुसरण करके, दस सीलों का अनुसरण करके इसी जीवन में मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। इसके लिए आपको मरने की आवश्यकता नहीं है। ये बौद्ध धर्म में बताया गया है, बुद्ध भगवान ने अपने उपदेशों में ये बताया है। जब बुद्ध भगवान, भगवान बुद्ध की मृत्यु हो गई, महापरिनिर्वाण की घटना हो गई चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। किसमें दोस्तों? चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व में नहीं दोस्तों, चार सौ तिरसठ नहीं, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी। इनका जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ बीसी में, पाँच सौ तिरसठ बीसी में। तो जन्म का क्या प्रतीक था ये आपको हमने बता दिया। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में जब इनकी मृत्यु हो गई तो इनके मृत्यु के बाद जो बुद्ध बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, जो बौद्ध धर्म को मानने वाले थे, बौद्ध धर्म का जो प्रचार प्रसार करते थे, उन्हें बौद्ध भिक्षुक कहा जाता था। और इनके मृत्यु के बाद उनके उपदेशों को, उनके बताए बातों को, उनके बताए अष्टांगिक मार्ग का अनुसरण करने के लिए लोगों को उसके बारे में बताने के लिए क्या हुआ कि बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो भी बौद्ध भिक्षु थे वो क्या किए, एक सम्मेलन का आयोजन करना स्टार्ट किया कि उसमें क्या करेंगे, वो बौद्ध धर्म से रिलेटेड उपदेशों को एक संकलित करेंगे, उसको लोगों तक पहुंचाएंगे, इसका प्रचार प्रसार करेंगे, इसके लिए सम्मेलन करना स्टार्ट किया। तो जो इन्हें इस सम्मेलन को, इन सम्मेलन को कहा गया बौद्ध संगीति। और संगीति का मतलब होता है साथ में मिलकर गाना। ये जो देखिए आप लोग देख रहे होंगे, ये बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध संगीति का ये प्रतीकात्मक तस्वीर है दोस्तों। तो यहाँ पर बौद्ध संगीति का मतलब होता है कि बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो लोग होते थे उनका सम्मेलन। तो वो वहां पर क्या करते थे कि बौद्ध धर्म जो भगवान बुद्ध ने उपदेश दिया था उन उपदेशों को संकलित करना ही इन बौद्ध संगतियों का काम था। तो प्रथम बौद्ध संगीति अगर आपसे पूछा जाए तो ये राजगृह में हुआ था, राजगृह में हुआ था और ये समय था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व और इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप। और उस समय जो राजगृह में शासनकाल था किसका था दोस्तों, अजातशत्रु, जो कि हरण्यक वंश के थे। हम लोग आगे जब वंश साम्राज्य के बारे में देखेंगे तो उसके बारे में पढ़ेंगे। द्वितीय बौद्ध संगति जो हुआ था दोस्तों वो वैशाली में हुआ था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, एक सौ साल बाद। और उस, उस सम्मेलन के अध्यक्ष थे सबा कमीर। और वहां के जो शासनकाल की जिसका शासनकाल था वो कालाशोक का था। तृतीय बौद्ध संगीति हुआ पाटलिपुत्र में, समय था दो सौ सैंतालीस बीसी, कहीं कहीं पर आपको दो सौ इक्यावन बीसी भी देखने को मिल सकता है। तो दो सौ सैंतालीस बीसी इसके अध्यक्ष थे मोगलापुतातिस और यहाँ के जो इनके, इनका शासनकाल था अशोक का शासनकाल था उस समय। चतुर्थ बौद्ध संगीति हुआ कुंडलवन में ईसा की प्रथम शताब्दी में, वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे और ये शासनकाल था इनका कनिष्क का। तो ये रही हमारी चार बौद्ध संगीतियां, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बनता है दोस्तों। जो प्रथम बौद्ध संगति, इन बौद्ध संगतियों से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य निकल कर आते हैं। जो प्रथम बौद्ध संगति था उनमें विनय पिटक और सुत्त पिटक दो बौद्ध ग्रंथ लिखे गए दोस्तों। विनय पिटक उपाली, जो कि बुद्ध भगवान बुद्ध के शिष्य थे, उनके नेतृत्व में विनय पिटक लिखा गया। आपसे पूछा जाता है कि ये विनय पिटक किसके नेतृत्व में लिखा गया है, तो आपको बताना है उपाली।
सुत्त पिटक आनंद के नेतृत्व में लिखा गया। द्वितीय बौद्ध संगीति में कुछ भिक्षुओं, मतलब बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा अलग हो गया, वो लोग अलग हो गए और महासांघिक संप्रदाय की स्थापना किया। और जो महासांघिक संप्रदाय को अपनाया दोस्तों, वो थे, उन्हें थेरावादिन कहलाए। वो क्या कहलाए? थेरावादिन। तृतीय बौद्ध संगति जब हुआ तो उसमें अभिधम्म पिटक लिखा गया। तो अभिधम्म पिटक में लिखा गया मोगला पुतिसा द्वारा, मोग मोगली पुता तिस द्वारा ये अभिधम्म पिटक को लिखा गया है। तो बौद्ध धर्म के तीन बहुत ही बौद्ध ग्रंथ है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण बौद्ध ग्रंथ, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। इन तीन पिटक को मिलाकर त्रिपिटक कहा जाता है। बौद्ध धर्म का त्रिपिटक कहा जाता है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। विनय पिटक उपाली के नेतृत्व में, सुत्त पिटक आनंद के नेतृत्व में और अभिधम्म पिटक मोगली पुता तिस के नेतृत्व में, मोगली पुता तिस द्वारा लिखा गया। इन विनय पिटक में, विनय पिटक जो कि बौद्ध ग्रंथ है दोस्तों, इसमें बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो नियम कानून है उसका वर्णन किया गया है। जो बौद्ध धर्म के जो नियमों का वर्णन विनय पिटक में किया गया, सुत्त पिटक में किया गया है दोस्तों। धार्मिक विचारों, धार्मिक विचारों एवं वचनों का संग्रह, जो भगवान बुद्ध के द्वारा धार्मिक विचार और जो उपदेश दिए गए हैं उनका जो कलेक्शन है ये सुत्त पिटक में किया गया। सुत्त पिटक किसके द्वारा लिखा गया ये भी हम लोगों ने देखा। और जो अभिधम्म पिटक था इसमें बौद्ध धर्म के दर्शनों का वर्णन किया गया है। बौद्ध धर्म के दर्शनों का वर्णन अभिधम्म पिटक में किया गया और अभिधम्म पिटक मोगलीपुता तिस के द्वारा लिखा गया था तृतीय बौद्ध संगीति के समय। चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद क्या हुआ दोस्तों? बहुत ही महत्वपूर्ण घटना हुई है चतुर्थ बौद्ध संगीति, जो कि ईसा की प्रथम शताब्दी में हुआ था, कनिष्क के शासनकाल में हुआ था दोस्तों। तो उस समय बौद्ध धर्म क्या हुआ, दो संप्रदाय में बट गया, हीनयान और महायान। दो संप्रदाय बट गए उसके बाद, हीनयान और महायान। इसके कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं, इस पर भी हम लोग आगे चर्चा करने वाले हैं। तो ये रही बौद्ध संगीतियों के बारे में। कुछ बौद्ध साहित्य हैं जिस पर हम लोग चर्चा करते हैं। बौद्ध साहित्य को हम लोगों ने देखा, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, ये तीन पिटक मिलकर बौद्ध धर्म के त्रिपिटक कहलाते हैं। त्रिपिटक। अंगुत्तर निकाय बौद्ध धर्म का ही एक बौद्ध साहित्य है जिसमें कि 16 महाजनपद, जो baudh dharm हुए, जैन धर्म हुए, जो इस समय का शासन, जो इसके जो कालांतर में जो इसका समय का, इनके समय में 16 महाजनपदों का स्थापना हुआ था। उन महाजनपद, वो महाजनपद बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनके बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है आगे। तो अंगुत्तर निकाय जो कि बौद्ध साहित्य है, एक बौद्ध ग्रंथ है, इसमें 16 महाजनपदों का वर्णन मिला है। मिलिंद पनाहो बौद्ध भिक्षुक नागसेन और यूनानी राजा मिनिंडर के बीच वार्तालाप का एक संग्रह है दोस्तों मिलिंद पनाहो, जो कि एक बौद्ध साहित्य है। जातक, जातक भी एक बौद्ध साहित्य है। इसमें भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानी दी गई है। पूर्व जन्म की कहानी का संकलन इसमें जातक धर्म ग्रंथ में, बौद्ध ग्रंथ में देखने को मिलता है। और हम लोगों ने देखा था कि बौद्ध धर्म जो है अनिश्वरवादी है, लेकिन ये पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं, इसीलिए जातक में ये कुछ देखने को मिला। अब baudh dharm से रिलेटेड हम कुछ महत्वपूर्ण तथ्य पर चर्चा कर लेते हैं। जो महायान शाखा था, जो कि चतुर्थ बौद्ध संगति के बाद baudh dharm दो शाखाओं में बट गया, महायान और हीनयान। महायान शाखा में जो है बुद्ध की पहली मूर्ति महायान शाखा में बनी, महायान शाखा के द्वारा बनाया गया। बुद्ध को ईश्वर के रूप में पूजने का शुरुआत महायान शाखा के द्वारा किया गया। आपको ये सब सारी बातें याद रखनी है। स्वर्ग नरक की अवधारणा को स्वीकार करने वाला जो शाखा है वो महायान शाखा है। बोधिसत्व की अवधारणा भी महायान शाखा के द्वारा ही स्वीकार किया गया है दोस्तों। बोधिसत्व यानी कि भगवान बुद्ध का अवतार, तो बोधिसत्व की अवधारणा को स्वीकार करने वाला महायान शाखा है। कुल चार बोधिसत्व हुए, मंजूश्री, वज्रपाणि, पद्मपाणि एवं मैत्रेय। और ये जो मैत्रेय है दोस्तों, इस बौद्ध महायान शाखा के जो बौद्ध शाखा है उसमें बताया, मतलब उसमें माना गया है कि मैत्रेय का अवतरित होना अभी बाकी है। कनिष्क, हर्ष, हर्षवर्धन, कनिष्क और हर्षवर्धन जो शासक थे वो महायान शाखा के शासक थे, मतलब महायान शाखा से संबंधित थे। बंगाल के एक शासक थे, शैव शासक थे शशांक, उसने बोधि वृक्ष को कटवा दिया था। दोस्तों ये हर्षवर्धन का जब हम लोग शासनकाल पढ़ेंगे, इन दोनों के बीच युद्ध हुआ था और उसके बाद जब शशांक वहां से लौट रहे थे तो बीच में गया में, बोध गया में बोधि वृक्ष को इन्होंने ही कटवा, इनके द्वारा ही कटवा दिया गया था शशांक के द्वारा। तो हम लोग ये हर्षवर्धन वाले शासनकाल में पढ़ेंगे। महायान शाखा फिर दो भागों में बट गई दोस्तों। महायान शाखा भी दो भागों में बट गई, जिसका कि मत हुआ शून्यवाद और विज्ञानवाद। शून्यवाद के प्रवर्तक थे नागार्जुन, आपको याद रखना है, शून्यवाद के प्रवर्तक थे नागार्जुन। और हीनयान के दो शाखाएं थे, दो भाग था, वैशेषिक और सौतांत्रिक। हीनयान के दो भाग थे, वैशेषिक और सौतांत्रिक, आपको ये भी याद रखना है। भिक्षुक किसे कहा गया? भिक्षुक कहा गया दोस्तों बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए जो संन्यास ग्रहण करते थे उन्हें भिक्षुक कहा गया। उपासक किसे कहा गया? गृहस्थ जीवन को व्यतीत करते हुए बौद्ध धर्म को अपनाने वाले को उपासक कहा गया। सातवीं शताब्दी में वज्रयान के रूप में बौद्ध धर्म का एक और शाखा का विकसित हुआ, एक और शाखा का विकास हुआ। इस वज्रयान में स्त्रियों को शक्ति का रूप माना गया। तो दोस्तों जो है अब हम लोग देखेंगे कि सर्वाधिक बौद्ध मूर्तियां यानी कि हीनयान महायान शाखा में बुद्ध मूर्ति बनाया गया था दोस्तों, बुद्ध की मूर्तियां बनाई गई थी। तो जो महायान शाखा की सर्वप्रथम मूर्ति थी, ऐसा माना जाता है कि वो मथुरा कला में बनी थी। लेकिन बौद्ध भगवान के, भगवान बुद्ध के जो सर्वाधिक मूर्तियां हैं वो गांधार शैली में बने हैं। जब हम लोग कला के बारे में देखेंगे, ठीक है, जब हम लोग आर्ट एंड कल्चर पढ़ेंगे तो उसमें गांधार शैली, मथुरा शैली के बारे में हम लोग देखेंगे कि ये क्या है। लेकिन हम लोग यहाँ ये सिर्फ जानते हैं कि जो सर्वाधिक बौद्ध मूर्तियाँ हैं उनका निर्माण गांधार शैली में हुआ और बुद्ध की प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला में बनी थी। और वसुमित्र जो थे वो पहले हीनयानी थे, बाद में महायानी बन गए। तो दो शाखाएं थी भगवान ए, बौद्ध धर्म के, हीनयान और महायान। तो वसुमित्र पहले हीनयान के थे, फिर बाद में वो महायान को ज्वाइन कर लेते हैं। छंदोग्य उपनिषद में पंचशील का वर्णन मिला है। भगवान बुद्ध के द्वारा पांच नियम को और बताया गया है कि आपको कैसे निर्वाण प्राप्त करना है। तो पंचशील का विवरण आपको छंदोग्य उपनिषद में देखने को मिलेगा। एक है विशुद्ध विशुद्धि मग, ये बुद्ध घोष होते हैं, एक बौद्ध भिक्षु बुद्ध घोष, इनकी कृति है विशुद्ध विशुद्धि मग। तो आपको याद रखना है विशुद्धि मग किसकी कृति है, तो बुद्ध घोष की कृति है। हम लोगों ने देखा baudh dharm ka itihaas, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन हुए, सिद्धार्थ किनका नाम, सिद्धार्थ बौद्ध धर्म भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था, इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई, इनके महापरिनिर्वाण की घटना का क्या है, महाभिनिष्क्रमण क्या है, इनके अनुयायी का नाम क्या है। दोस्तों हम लोगों ने सब कुछ देखा, बौद्ध धर्म से रिलेटेड हर कुछ को हम लोगों ने देखा इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो दोस्तों अच्छा लगता है तो आपको क्या करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा दें, जिससे आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोज आपके अपडेट सबसे पहले देखने को मिले। दोस्तों तो तब तक के लिए अलविदा, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। आप लोगों के लिए, आप लोगों की हम लोग भविष्य की, उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। दोस्तों आगे हम लोगों को पढ़ना है जैन धर्म। तो जैन धर्म को देखना बिल्कुल ना भूलें। हमारे history के प्लेलिस्ट में, जनरल नॉलेज वाले प्लेलिस्ट में जाकर आप पीछे के वीडियोज को भी देख सकते हैं, वो भी विस्तार से बताया गया है। हम लोग आगे जैन धर्म पढ़ेंगे। पूरे प्राचीन भारत को खत्म करने के बाद हम लोग मध्यकालीन भारत पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं modern history, यानी कि आधुनिक भारत के इतिहास को भी पढ़ेंगे। यहाँ पर आपको history, पॉलिटी, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स की तैयारी कराई जाएगी। साथ ही साथ स्टैटिक जीके का भी हम लोग सेशन लाने वाले हैं दोस्तों, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये जेपीएससी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच हम लोगों के चैनल पर अब स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों हमारे साथ जुड़ना ना भूलें, सब्सक्राइब करें चैनल को और फ़ायदा उठाएं दोस्तों। तो चलते हैं, हम लोग अब मिलेंगे अगले वीडियो में अगले कंटेंट के साथ।